उम्र को नापने के दो पैमाने होते हैं, बर्थ एज और बॉडी एज। बर्थ एज समय के फासले को नापता है, जबकि बॉडी एज बॉडी की फंक्शनलिटी को। इसे इस तरीके से समझिए, दो लोग एक साथ कार खरीदते हैं, उनमें से एक अच्छे तरीके से मेंटेन करता है, चलाता है और पाँच साल बाद भी उसकी कार नए के जैसी है। दूसरा बेतरतीब चला तरीके से चलाता है और अब उसकी गाड़ी बमुश्किल से चलती है। तो कहने को तो दोनों गाड़ियाँ पाँच साल पुरानी हैं, लेकिन उनमें फ़र्क है। ऐसा हमारे साथ भी होता है। हमारे बीच कई ऐसे लोग मिल जाएंगे जो उम्र दराज हैं और जवानों के जैसा जोश रखते हैं। दूसरी तरफ कई लोग मिलेंगे जो जवानी में ही ठंडे पड़ गए हैं। तो बर्थ एज सरकारी नज़रिए से इम्पॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन ज़िंदगी के खेल में बॉडी एज ही इम्पॉर्टेंट है। आज हम इसी की बात करने वाले हैं कि बॉडी एज क्या है और इसको कैसे कम या रिवर्स किया जाए। एक फंडामेंटल चीज़ है कि हमारे शरीर में रिपेयर मैकेनिज़्म होती है और पूरा शरीर लगातार नया होता रहता है। जैसे हमारी स्किन एक महीने में नई हो जाती है, हमारा खून तीन चार महीने में नया हो जाता है, हड्डियां भी नई होती हैं। हमारी बॉडी में सिर्फ एक चीज़ है, आँख का लेंस, जो नया नहीं होता है। इसके अलावा पूरी बॉडी नई होती रहती है। तो अगर हमारी ये जो रिपेयर मैकेनिज़्म है ये दुरुस्त रहे तो काफ़ी समय तक बॉडी को नया जैसा रखा जा सकता है। इसके लिए तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, बॉडी का यूज़, न्यूट्रिशन और हमारा बिहेवियर। बॉडी यूज़ इसलिए क्योंकि बॉडी यूज़ करने के लिए बनी है, रखने के लिए नहीं। तो अगर हम बहुत समय के लिए एक जगह बैठे रहते हैं तो ageing प्रोसेस फास्ट हो जाती है। हमें चाहिए कि कम से कम हम दो से चार घंटे तक फिजिकली एक्टिव रहें। और हम अगर चाहते हैं कि हमारा एजिंग वाकई स्लो हो या थोड़ा रिवर्स हो तो हमें चार से छः घंटे तक फिजिकली एक्टिव रहना चाहिए। थोड़ा ज़्यादा भी एक्टिव रहा जा सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्टिव रहने से दस, बारह, सोलह घंटे काम करने से भी कुछ नहीं होता, बल्कि थोड़ा शरीर को नुकसान ही हो सकता है। जहाँ तक न्यूट्रिशन की बात है तो खाना बैलेंस तो होना ही चाहिए, लेकिन क्वांटिटी का बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर हम थोड़ा सा कम खाते हैं, पंद्रह बीस परसेंट कम खाते हैं, तो हमारा जो बुढ़ापा है वो दस पंद्रह नहीं बल्कि पच्चीस तीस साल तक पीछे खिसक सकता है। और अगर हम थोड़ा ज़्यादा खाते हैं तो वो जल्दी आएगा। टेक्निक आजकल पॉपुलर हो रही है ऑटोफैगी, जिसमें बहत्तर घंटे तक निराहार रहते हैं। कहते हैं कि ये करने से पूरी बॉडी रिबूट होने लगती है और शरीर नया होने लगता है। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारी एजिंग स्लो हो या एज रिवर्स हो तो इसे भी महीने में एक बार किया जा सकता है। हमारे बिहेवियर या हमारे मन में क्या चल रहा है इसका भी एजिंग पे बड़ा असर पड़ता है।
यदि हम सेल्फ सेंटर्ड हैं तो इलनेसेस हमारी तरफ आती हैं, और अगर हम सबके बारे में सोचते हैं तो वेलनेस। इलनेस और वेलनेस में सिर्फ आई और वी का फ़र्क है। तो हमें आई सेंटर्ड होने से बचना चाहिए और सबके बारे में सोचना चाहिए, लेकिन हमारा वी का दायरा भी ज़रा बड़ा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ मेरे परिवार, मेरी जाति, मेरे धर्म या मेरे देश तक सीमित रहे। अरे दायरा इतना बड़ा होना चाहिए कि पर्यावरण के साथ मर्ज हो जाए। जीन्स का भी एजिंग पे फ़र्क पड़ता है। कई लोग हैं जो ख़ानदानी तौर पर बड़ा लंबा जीते हैं, लेकिन उसकी चर्चा करने का अब कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि हम ऑलरेडी पैदा हो चुके हैं। तो किया वो जाए जो हो जाए, और कोशिश हमें ये ऐसी करनी चाहिए कि सौ बरस की उम्र तक हमारी जो बॉडी एज है वो चालीस के अंदर रहे। आफ्टर ऑल ज़िंदगी एक बार मिलती है, इसे ज़रा जवां जिया जाए।